हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं हूं रूपाली और आपका स्वागत है हमारे चैनल Cook and Fry में। आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ चावल के आटे से बनने वाला बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी नाश्ता। इसको आप बहुत ही आसानी से बना सकते हैं और इसे बनाने के लिए हमें बहुत ज़्यादा Ingredients की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और हाँ, ये छोटे से लेके बड़ों तक सबको बहुत पसंद आएंगे। आप इन्हें चटनी या किसी भी टाइप के केचप के साथ सर्व करें, ये गर्मा-गर्म बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ मैंने लिया है एक छोटा प्याज, थोड़ा सा अदरक, थोड़ी सी मिर्च और सात से आठ लहसुन की कली। और इनको अब हम एक ग्राइंडिंग जार में दरदरा पीस लेंगे। बहुत ज़्यादा हमें इसका पेस्ट नहीं बनाना है, इसको दरदरा ही रखना है। और सात से आठ karipatta, ये karipatta डालना optional है, अगर आप प्याज नहीं खाते तो आप वो सभी अवॉइड कर सकते हैं। तो ये देखिए दरदरा पीस लिया है हमने इस मिक्सचर को। आप सिर्फ अदरक और मिर्च यूज़ करके भी इसे बना सकते हैं अगर आप प्याज लहसुन नहीं खाते हैं तो। तो अब हमने ले ली है एक कढ़ाई। इस कढ़ाई में हम डालेंगे दो से तीन छोटा चम्मच ऑयल। आप यहाँ पे देसी घी भी यूज़ कर सकते हैं। और ऑयल के हल्का सा गर्म होते ही हम इसमें प्याज, लहसुन, अदरक और मिर्च का जो पेस्ट हमने बनाया था वो इसमें ऐड कर देंगे। और अब इस प्याज लहसुन के पेस्ट को हमें थोड़ा सा ही भूनना है जब तक ये पक ना जाए। इसको हमें गोल्डन ब्राउन भूनना है, बिल्कुल ब्राउन नहीं करना है। फ्लेम जो है हमने गैस की मीडियम पे रखी है। तो इसको भूनते समय आप लगातार चलाते रहें। तो अब ये जो है हल्का सा गोल्डन ब्राउन हो गया और इसी स्टेज पे हमने इसमें डाल दिया है डेढ़ cup पानी। और अब इस पानी को हम मिक्स कर लेंगे इस मसाले के साथ। आप अपने taste के अकॉर्डिंग ये मसाला कम ज़्यादा कर सकते हैं। और इस पानी को बॉयल आने देंगे और उससे पहले हम इसमें डाल देंगे नमक और थोड़ी सी लाल मिर्च की फ्लेक्स, red chilli flakes इन्हें आप बोलते हैं, आप इसकी जगह लाल मिर्च भी यूज़ कर सकते हैं। तो अब पानी में बॉयल आ चुका है और अब हम फ्लेम को कर देंगे बिल्कुल लो। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे chawal ka aata एक cup. ये वज़न से लगभग एक सौ तीस से एक सौ चालीस ग्राम के करीब है। और पानी में हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको पानी कम लग रहा है तो आप इस स्टेज पे थोड़ा सा पानी और ऐड कर सकते हैं। बस इसको पका अच्छे से लीजिएगा।
तो ये देखिए हमारा जो मिक्सचर है वो एक डो की फॉर्म में आ गया है। तो बस हमें इसे इतना ही पकाना है और अब हम इसको निकाल लेंगे एक बोल में। आप प्लेट भी यूज़ कर सकते हैं। बेसिकली हमें इसे थोड़ा सा ठंडा होने देना है क्योंकि अभी बहुत गर्म है। और अब ये जो मिक्सचर है हमारा ठंडा हो गया है और इसके बाद हमने इसमें डाल दिया है दो टेबलस्पून ताज़ा नारियल घिसा हुआ और एक टीस्पून काला तिल। यहाँ मैं काले तिल यूज़ कर रही हूँ, आप सफ़ेद तिल भी यूज़ कर सकते हैं। सारे जो Ingredients हैं वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो हमने ये आटा अच्छे से गूंद के तैयार कर लिया है और ये काफ़ी चिकना दिख रहा है, यानी कि हमारा जो आटा है ऑलमोस्ट रेडी है। बस हमें, अब हमें इसको थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल या फिर आप घी भी यूज़ कर सकते हैं, थोड़ा सा ऑयल लगा के इसको चिकना कर लेना है और जिससे कि जब हम इसको बेलेंगे उसमें भी बहुत आसानी होगी और जब हम इसको सेकेंगे तो ये बहुत क्रिस्पी बनेंगे। तो आटा हमारा बनके रेडी है और अब हम इसको एक लोई के फॉर्म में राउंड बना लेंगे। ये थोड़ा सा टाइट रहता है आटा और थोड़ा सा रबरी फॉर्म में रहता है क्योंकि इसमें हमने चावल का आटा यूज़ किया है, तो इसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं है, होता ही ऐसा है। तो अब हम इसको बेल लेंगे और बेलते समय ये चीज़ ध्यान रखें कि हमें इसको बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेलना है, जिस तरह से पूरी बनाते हैं उस तरह से नहीं रखना है। जिस आ, मोटाई की मठरी बनती है हमें इसकी वो मोटाई रखनी है। और इस तरह से अब आप एक ग्लास की हेल्प से या एक कटोरी की हेल्प से इसको राउंड में, राउंड शेप में कट कर लें। आप अपने पसंद का कोई भी शेप दे सकते हैं इसे और मैं क्लोज़अप में दिखा देती हूँ इसकी क्या मोटाई रखनी है। तो इसी तरह से हम बाकी के पीसेस भी कट कर लेंगे और इनको हम एक प्लेट में निकाल के रख लेंगे। और अब हमने कढ़ाई में ऑयल जो है मीडियम टू हाई फ्लेम पे गरम कर लिया है और ये काफ़ी अच्छे से गरम हो चुका है। तो अब हम इसके अंदर फ्राई कर लेते हैं हमारे चावल के आटे के स्नैक्स। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि फ्लेम जो है, आई मीन ऑयल जो है वो बहुत ठंडा नहीं होना चाहिए, वरना ये जो स्नैक्स हैं ये ऑयल अब्जॉर्ब कर लेंगे। तो ये मीडियम टू हाई फ्लेम पे ही आप इन्हें फ्राई करें और इनको फ्राई करते समय पलटते ज़रूर रहें जिससे कि एक तरफ से जल ना जाए। हमें इनको गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है जिससे कि ये बाहर से बहुत ही क्रिस्पी रहेंगे और अंदर से सॉफ्ट रहेंगे। तो ये देखिए मैं इस तरह से पलट रही हूँ और अब जो है हमारे स्नैक्स बन के रेडी हैं। आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारा सा गोल्डन ब्राउन कलर आया है। हमें इससे ज़्यादा इनको नहीं फ्राई करना है और इसी स्टेज पे हम इन्हें निकालेंगे एक किचन टॉवल पे, जिससे कि जितना भी एक्स्ट्रा ऑयल है वो किचन टॉवल अब्जॉर्ब कर ले।
और इसी तरह से हम बाकी के सारे पीसेस फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए तैयार है बनके हमारा बहुत ही क्रिस्पी सा और टेस्टी सा चावल के आटे का स्नैक आइटम। इसको आप फ्रेश ही बना के खाएं। आप इसका जो डो है, जो आप आटा तैयार करते हैं, वो स्टोर कर सकते हैं फ्रिज में दो से तीन दिन के लिए, लेकिन आप इसको फ्राई करके स्टोर ना करें। जिस दिन आप इनको बनाएं उसी दिन कंज्यूम कर लें तो ये बेस्ट रहेंगे टेस्ट में। और आप देख सकते हैं ये अंदर से कितने सॉफ्ट और बाहर से बहुत ही क्रिस्पी। तो आप भी इस सीज़न में इसे गर्मा गर्म बना के खाएं, ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं। और अपने कमेंट्स हमारे साथ शेयर ज़रूर करें। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं हमारी अगली रेसिपी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, हैप्पी कुकिंग।